सियासी चौक का इस बार का मुद्दा ये है कि आखिर कट्टरपंथी इस बात को कहते हैं कि अगर धर्म पसंद नहीं है तो मुल्क छोड़ दीजिए। जिस तरीके से बरेली के उस मौलाना ने अपनी बात कही है या अपनी बात कहने का अंदाज रखा है, सवाल यही है कि क्या इस तरह का स्टेटमेंट सही होता है? राय साहब, अब तो बात करते करते जैसे पहचान सी हो चुकी है, क्या ये जो बात हम लोग कर रहे हैं, क्या किसी मौलाना को ये कहना चाहिए कि इस तरह की बातें धर्म को लेकर के?
सबसे बड़ी चीज़ है कि उनको अधिकार किसने दे दिया कि आप किसी को, अगर मान लीजिए हमारा आपसे सैद्धांतिक मतभेद हो सकते हैं, हमारा और आपके विचारों में भिन्नता हो सकती है, हमारा आपका धार्मिक व्यवस्था में भिन्नता हो, हो सकती है, हम हम आप इंसान हैं, इसके बाद धर्म है, इसके बाद मजहब है, इसके बाद जात है, इसके बाद जो कुछ भी हो। अब चूंकि अब उनके भाषा का, उनके आंतरिक भावना की वेदना को अगर हम व्याख्या के कसौटी पर कस, कस, कसते हैं तो मुझे लगता है कि या तो वो दिमाग से विक्षिप्त हो चुके हैं, या वो किसी पैरे का ज्ञान नहीं रखते हैं, या वो अनाप शनाप जो चाहते हैं वो सामाजिक पटल पर रख देते हैं। तो ये तो साहब अजीबो गरीब का मामला है। मैं तो ऐसा प्रखंड शोधक, ऐसा प्रखंड इस्लाम का अनुयायी, ऐसा प्रखंड मुल्ला, मुझे लगता है कि ये मुल्ला जो है ये उसी तरह का बन गया है अपनी आंतरिक भावना से कि कमजर्फ देखे हैं, कमजर्फ के हाथों में कहीं तू जाम न दे सकी, ये पिएगा, पीकर बहकेगा और शामती जाम आएगी। मेरा संदर्भ पर मैं उस मानक पर मैं खड़ा हूं, उस दहलीज पर खड़ा हूं कि किसी को हमको किसने अधिकार दिया। भारत देश में कानून का राज है, कानून किसी को अधिकार नहीं देता कि आप किसी को सार्वजनिक रूप से कह दें कि अगर मेरी व्यवस्था से आप संतुष्ट नहीं है, मेरा खान पान से आप संतुष्ट नहीं है, मेरे धर्म से आपका ताल्लुकात नहीं है, तो आप भारत छोड़ दो। ये संविधान के किस अनुच्छेद में लिखा है? मुल्ला को पहले पढ़ना पढ़ना चाहिए।
क्या उस मुल्ला जो उसने बात कही है, आप लोग सहमत हैं किस तरह की बातें कहनी चाहिए?
नहीं, यह देश पंथ निरपेक्ष देश है।
संविधान सबको एक अपना धर्म मानने का अधिकार ज़रूर देता है, लेकिन किसी भी व्यक्ति को अपने भाषा और अभिव्यक्ति के किसी दूसरे धर्म पे कुठाराघात करने का अधिकार नहीं देता। दूसरी चीज़ है, यह किसी भी व्यक्ति देश के जन्मे किसी भी व्यक्ति को यह अधिकार नहीं होता है कि किसी धर्म के प्रति यह कह दे कि यह देश छोड़ दे। यह संविधान में कहीं नहीं लिखा गया है।
कोई भी एक दूसरे को नहीं कह सकता है।
नहीं कह सकता, कोई नहीं कह सकता है इस बात को।
कम से कम संविधान में इस व्यवस्था है कि हर कोई अपना धर्म का यहाँ स्वेच्छा से पालन कर रहा है।
पालन, हाँ, स्वेच्छा से पालन करके इस देश में रह सकता है, कोई एक दूसरे को प्रभावित नहीं कर सकता।
पर अगर ऐसे लोग कहते हैं तो आपको लगता क्या है कि मतलब उन्हें आज़ादी होनी चाहिए या फिर कुछ इस पे कहीं ना कहीं लगाम भी लगनी चाहिए?
ऐसे लोगों पे लगाम लगनी चाहिए। हमारा देश, हमारे संविधान में ऐसा नहीं है कि आप किसी दूसरे, किसी भी धर्म पे आप नाजायज़ आरोप लगाएँ। तो मैं तो यही मांग करता हूँ कि ऐसे लोगों पर लगाम लगनी चाहिए और इनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए।
ऐसे लोगों पे लगाम लगनी चाहिए और कार्रवाई होनी चाहिए। ख़ासतौर पे संविधान में तो बड़ा साफ-साफ कहा गया है कि जो बातें होती हैं, क्या धर्म को लेकर के गया यहाँ तक बात आदमी कर सकता है कि अगर नहीं पसंद है मेरा धर्म तो आप छोड़ दीजिए?
नहीं ऐसा कोई नहीं कर सकता।
फिर ऐसा क्यों कहते हैं, ऐसा बयान क्यों देते हैं, कभी सोचा आपने?
पता नहीं।
हम्म, मतलब क्या वो अपने समाज में अपने आप को महत्व बनाए रखने के लिए इस तरह से दूसरे के धर्म पर टीका टिप्पणी करते हैं?
हो सकता है ऐसा भी हो।
इस तरह के हो सकता है। सबसे बड़ी बात यही है कि राजनीति हो या आम आदमी हो, एक टीका टिप्पणी की जो बात होती है, ये यूथ हैं और यंग हैं, कि जो बात हम लोग कर रहे थे कि क्या ऐसे मुल्ला मौलाना जैसा कि कह रहे थे, क्या ये लोग ही अपने धर्म को लेके चलाएंगे?
जी।
क्या वो, वो जो कह देंगे वही सच है? क्या जनता को समझ में नहीं आता? क्या उनके अनुयायियों को समझ में नहीं आता है?
यही तो जनता को समझना चाहिए ना, जनता खुद समझ रही है, ऐसा नहीं है। लेकिन अब वो उनका क्या है, वो अपने आप को हाईलाइट करने के लिए, अपने आप को साबित करने के लिए कि मैं सही हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जो है कि यूथ धर्म को भी समझ रहा है, सब कुछ समझ रहा है, लेकिन जो कार्रवाई है वो होनी चाहिए।
क्या कहीं धर्म के आजकल बड़ा ढोल बजता है, उसमें तो बह कर के इस तरह की बातें नहीं चल रही हैं, राजनीति में इस तरह का?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सब लोग हर मजहब में मानने वाले हैं, लेकिन ज़्यादातर जो ढोंग कर रहे हैं उनको इसकी सज़ा मिलनी चाहिए।
देखिए, ये बड़ी ऐसी भीड़ है जहाँ पे बड़ा सुलझा हुआ माहौल है कि भाषा पे आपका नियंत्रण होना चाहिए, संविधान पे आपका ध्यान होना चाहिए, और वो संविधान जो कि ये कहता है कि हर व्यक्ति यहाँ पर अपने धर्म का पालन कर सकता है, किसी को कोई हक नहीं है। तो जब कोई हक नहीं है तो उनके लिए कुछ चीज़ भी तो मुकर्रर हो।
एकदम होनी चाहिए। देखिए, कुछ ऐसे व्यक्ति हर धर्मों में होते हैं, इस्लाम धर्म में भी हमको नहीं लगता है कि इस तरीके के भड़काऊ भाषण देने का वो इस धर्म इजाज़त दे रही होगी, लेकिन इस तरीके के लोगों को यह देश ही को नहीं, जो आपसी समरसता है देश में सभी धर्मों के प्रति, यह बिगाड़ने का काम करते हैं लोग। ये नहीं, अपने धर्म के प्रति भी अपने धर्म को नुकसान कर रहे हैं ये इस तरीके के भाषण।
धर्म एक निजी विषय है या इस तरह के बयानों का विषय हो चुका है?
नहीं, बयानों के विषय होने का कोई सवाल नहीं हो सकता है, वो उनकी अपनी निजी व्यवस्था होनी चाहिए, निजी विषय है यह।
राय साहब, आप पे लौट के आते हैं। जो शुरुआत आपने की थी एक शायरी से, क्या मेरे इस सियासी चौक का आखिरी शायरी आप बताएंगे कि क्या एक संविधान है, उसी में व्यवस्थाएं हैं सबको जीने का, अपने धर्म मानने का, तो ये मौलाना और ये सब बातें क्या खुद को जिंदा रखने के लिए बात करते हैं अपने समाज के लिए?
देखिए, आ, आ, आपको, आप पांडे जी अनुभवी एंकर हैं। हमने देखा कि इस्लाम या किसी मजहब में जब कट्टरता की बू आती है, जब नफरत की बू बू आती है, जब धर्म में माइनस और प्लस का जब गंध का मिश्रण होने लगता है, तो हम समझते हैं कि मौलाना को जो तस्लीमा ने लज्जा लिखा था, जरा उसका कोट का अध्ययन करना चाहिए। अब दूसरी बात ये कि जब समाज से आदमी कटने लगता है, जब समाज में उसकी ख्यात विलुप्त होने लगती है, जब समाज में पहचान उसकी खतरे में पड़ जाती है, तो मुझे लगता है कि ऐसे ऐसे खोज करके नपाक सोच जो विधि के विरुद्ध हो, जो इस धर्म के विरुद्ध हो, जो संविधान के विरुद्ध हो, जो सद्भाव के विरुद्ध हो, जो राष्ट्र की एकता के विरुद्ध हो, उसी को हम हथियार बना लेते हैं और अपने पाप के कुकर्म से मैं अपने मंजिल को टारगेट करते हैं, जिसमें हम समुदाय कहीं हो जाता है, अब मैं कहीं हो जाता हूं, पूरा समाज में हमारा चेहरा बेनकाब हो जाता है। आप ऐसे लोगों का वही हो।
कई ऐसी कविताएं या शायरी हैं, उनसे भी जवाब इस तरह के लोगों को दिया जाता है और आपको अक्सर याद है।
बिल्कुल आप समझिए कि ये ऐसे चिराग हैं जिन चिरागों से तयसुअब का धुआं उठता है, उन चिरागों को बुझा दो कि उजाला हो जाए। ये नपाक सोच का, ऐसे नपाक क्रियाकलाप के रहनुमा से इस मुल्क को अल्लाह ताला बचावे। मैं इससे ज़्यादा उस व्यक्ति पर मैं टिप्पणी नहीं कर सकता। आपने मौका के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
सवाल सिर्फ इतना सा है कि क्या इस तरह की टिप्पणियां समाज के उस वर्ग को करना चाहिए किसी भी धर्म को लेकर के? क्या धर्म को जो एक व्यक्तिगत धर्म होता है उसको सामाजिक रूप से इस तरह से बयान करना चाहिए, या फिर इस माहौल में हर तरफ यही किया जा रहा है कि धर्म को लेकर के धर्म की रोटी सेकना, वरना जैसा कि कहा गया कि इस चिराग को बुझा दो कि जिससे रोशनी आ जाए।